इस वीडियो में आप B.Sc फ़र्स्ट ईयर का बोटनी का पहला पेपर जो हम पढ़ रहे हैं, उसमें थैलोफाइटा व ब्रायोफाइटा में अंतर क्या होता है, एग्जाम में पूछा जाता है, इम्पोर्टेंट है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करें। तो थैलोफाइटा व ब्रायोफाइटा में क्या क्या अंतर है? थैलोफाइटा से मतलब यहाँ से शैवाल से है, शैवाल और ब्रायोफाइटा में अंतर क्या क्या है हमने समानताएं पहले पढ़ रखी है, वीडियो डाल रखा है, आप देख सकते हैं। तो शैवालों में क्या ये मुख्यतः जलीय होते हैं, ब्रायोफाइटा ये मुख्यतः स्थलीय होते हैं। थैलस यानी इनका शरीर, पादप शरीर एक कोशिकी तंतुक या कुछ में मृदुतकी होता है। तो थैलस हमेशा मृदुतकी कोशिकाओं से बना होता है। इनमें एक कोशिक तंतुक भी हो सकता है तंतु के रूप में। इसमें अलैंगिक जनन माइटोस्पोर द्वारा जो अनुकूल परिस्थितियों में बनते हैं, अलैंगिक जनन माइटोस्पोर द्वारा, और ये अनुकूल परिस्थितियों में बनते हैं। जीवन चक्र में माइटोस्पोरों द्वारा अलैंगिक जनन का पूर्ण अभाव होता है। ब्रायोफाइटा में क्या है, माइटोस्पोरों द्वारा अलैंगिक जनन का पूर्ण अभाव है। तो ये अंतर हो गए। लैंगिक अंग एक कोशिकीय या कभी-कभी बहुकोशिकीय परंतु बिना जैकेट स्तर के होते हैं। बाहर की ओर जैकेट स्तर नहीं पाया जाता। लैंगिक जनन एक कोशिकीय या कभी-कभी बहुकोशिकीय होता है। इसमें लैंगिक अंग हमेशा बहुकोशिकीय तथा जैकेट युक्त होते हैं। इसके लैंगिक जो अंग होंगे हमेशा ही बहुकोशिकीय, ज्यादा कोशिकीय होंगे और जैकेट बाहर की ओर जैकेट का स्तर पाया जाता है। लैंगिक जनन समयुग्मकी, असमयुग्मकी तथा विषम युग्मकी, आइसोगेमस, एनआइसोगेमस एंड ऊगेमस प्रकार का होता है। इनमें लैंगिक जनन में समयुग्मकी भी हो सकते हैं, असमयुग्मकी और विषम युग्मकी। इन तीनों के बारे में पहले ही वीडियो में डाल रखे क्या होते हैं। इनमें लैंगिक जनन सदैव विषम युग्मकी प्रकार का होता है, ऊगेमस प्रकार का होता है। तो इसमें हमें ध्यान रखना है ब्रायोफाइटा में लैंगिक जनन सदैव विषम युग्मकी प्रकार का होता है। स्त्री लैंगिक अंग उगोनियम या एस्कोगानियम एक कोशिकी तथा बिना जैकेट वाला होता है। तो स्त्री लैंगिक अंग है वो उगोनियम या एस्कोगोनियम एक कोशिकी तथा बिना जैकेट वाला होगा। स्त्री लैंगिक अंग ब्रायोफाइटा में क्या होगा, फ्लस्क नुमा होगा। स्त्री लैंगिक अंग फ्लस्क नुमा स्त्रीदानी, इसको आर्किगोनियम कहते हैं, जो स्थलीय पौधों का विशिष्ट लक्षण है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, यह जैकेट युक्त होता है। फिर युग्मनज प्राय बनते ही मुक्त हो जाता है। तो थैलोफाइटा में युग्मनज बनते ही मुक्त हो जाता है। इसमें युग्मनज स्त्रीदानी से मुक्त नहीं होता है, ब्रायोफाइटा में मुक्त नहीं होता है।
भ्रूण परिवर्धन नहीं होता है। भ्रूण का परिवर्तन भी थैलोफाइटा या शैवालों में नहीं होता है, लेकिन इसमें भ्रूण परिवर्धित होता है ब्रायोफाइटा में। तो ये थी शैवाल व ब्रायोफाइटा में अंतर क्या है। एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आता है, तो आप ये आसानी से इन पॉइंट को याद कर सकते हैं। जैसे एग्जाम में हमें पूरे पॉइंट तो याद रखने ज़रूरी नहीं होते हैं। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, जिससे आपको बोटनी के B.Sc के नोट्स भी मिल सके। Thank you for watching video.